रादे रादे हरी कृष्णा स्वागत है आप सभी का हमारे चानल में आप सुबसब पापा की ये भीगी हुए आँखे देख रही हो तो ये ओवेसली एक कोई रो नहीं रहे हैं और पापा हमारे लिए बिलकुल नहीं रो रहे हैं एसलिए वो प्यास चील रहे थे इसके लिए उनकी आँखों में आसू थी और वो सुबसुब मा की हल्प कर रहे थे देखेए गाइस कहा जाता है कि देवी पारवती ने भगवान शिव को पाने के लिए उनको पती की रूप में पाने के लिए कठोर तपस्या की थी उन्होंने सावन के महिने में सोमवार का व्रत रखा और उनकी तपस्या से ही प्रसन्न होकर भगवान शिव ने उन्हें वर्दान दिया और भगवान शिव माता पारवती के पती की रूप में उन्हें मिले इस्सीतरीके से हम क्या करते है श्रावन का उव्रत रखते है ठरिश्रावन सोमभार की अगले दिन क्या होता है जो पेट पूजह होती है जैसे खाने में आज उनके था दाल भाद इग्धम जीरा का तड़का लगाया हुआ दाल चेपस आलू और करियली की भूजिया प्रृसाद की और सब्सक्राइब अग्दम प्रशाद पापा का ऐसे क्यों क्षी एथी में क्योंत परायों, तेवार के अपने हैं जाता है जो आप अपने परिवाय के साथ खुशे-खुशे निताते हो, मनाते हो क्योंकि अब श्रावन शुरू हो चुका है, श्रावन पूरा श्रावन भगवान शिर्की पूजा होगी उसके बाद हमारे गनपती बपा आजाएंगे, उसके बाद हमारी दुर्गा महिया आजाएंगे, फिर हमारी लक्ष्मी महिया आजाएंगे तो ये पूरा साल हम हिंदो का ऐसे ही चलता होता है कि हमारा भीष्रावन को दूसरा सोंवार होने के बाद दिन कुछ इस तरीके से निकला हमारा हम सब तो अभी में और काना है रूम में और काना ने अभी हमा ला मिश्ली खाया है नहीं हमारे काना का षायन करने का समय हो गया है अब मेरे शोना जैशना बाप गया है को है एिज अबाप लेकर आई हूग데 इक मैं काम कर रहे थी और प्ले मॉंप अबना बापी ज़िए इस बहुरे Livi न जब कि देखा देखा कि मेरे काना उदर बैठे हुए थे ओर पता मौसम है इतना थंडा ना कि वह बहुत या से ठंडे हो गया थे इतने जाद रिखा और काना इसे ठंडे हो जाते लुगों को जारा भी पसंद नी आ था तो मैंने क्या कि मैंने फट्टा फिर से उनको घोद लिया अर उनको ऐसे डुपटे में लपेट लिए ताकि मेरे काना को थंडी डालागे और कमें, अगया मैं लिखा। मैंने को टुपटे में लपेट लिए है, ताकि उनको थंजी नहीं लगेगी जब तक इनका शरीर गरम नहीं होता तब तक मैं काना कोई इसमें से नहीं निकालूँगी मैंने उनको बोला ऐसे दिदी के गोद में डुपटे में रहना है ऐसे टकूर टकूर देखते रहना है बश लेकिन आपको शरीर को जल्दी से जल्दी गरम हो जाएंगी आपू इतने ज़दा थंडे हो गए थे हैं मैं इनको ब्लैंकेट में मेरे साथ ही लेके सोती हूँ मैं इनको जटरा भी ऐसा थंडा नहीं होने देती पता नहीं क्यों मेरा भावी इनके लिए इतना यह है न कि मुझा बढ़ाएं नहीं मेरे बाबु ऐसे ठंडे नहीं होने चाहिए उनका शरीर नार्बल टेंपरेचर में रहना चाहिए अभी देखो कैसे शानती से चुपचा पैठे हुए दीदी के गोदी में क्योंकि इनको पता है इनकी दीदी इनको ऐसे देखी नहीं सकती बतादो आप अब सबको और यहाय बैदो आप सबको एइए देखी नहीं दीदी इनकी पाइए जाए जानती पिस्त श्री देखान गड़ा प्काइए झाल